हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका संडे की आर्ट क्लास में। आज हम बनाएँगे ब्यूटीफुल Colourful paper butterfly। तो देखिए इस तरह से आपकी जो कलरफुल butterfly है वो बन के तैयार होगी और ये आपके क्लासरूम को बहुत ही अट्रैक्टिव और कलरफुल बना देगी और बच्चे इसको देख के बहुत ही खुश हो जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। और इसको बनाना बहुत ही इजी है। इसके लिए हमें चाहिए इस तरह से एक शीट। तो यहाँ पे हमने ए फोर साइज़ की शीट ले ली है। तो इसमें जो आपका फर्स्ट स्टेप है उसमें हम इस शीट को इस तरह से सेंटर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से हम इसको सेंटर फोल्ड कर लेते हैं। आपको सेंटर वाली प्रेसिंग जो है बहुत ज़्यादा नहीं करनी है। अब नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है, तो बच्चे जो हैं वो यहाँ पेंसिल के साथ मार्क भी कर सकते हैं। तो हम इसको एट की शेप में कट करेंगे। तो हम बिना मार्क के इसको कट कर रहे हैं। तो अगर आप इसको कटिंग के लिए बच्चों को देते हैं तो आप उनको पेंसिल से मार्क करके भी दे सकते हैं ताकि उनको कटिंग करना जो है वो इजी हो जाए। तो इस तरह से हम एट की शेप में इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। तो शेप आपकी थोड़ी ऊपर नीचे हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपको इसको एट की शेप में कट करना है। आपका जो नेक्स्ट स्टेप है, आप प्लेन शीट के साथ भी butterfly बनाएँगे तो बहुत अच्छी लगेगी, लेकिन आप बच्चों के साथ कोई कलाकारी करना चाहते हैं तो आप उनको इस तरह से कलर दे दीजिए और उनको कुछ भी यहाँ पे डिज़ाइन डालने के लिए बोल दीजिए। तो इस तरह से बच्चे जो हैं अगर सर्कल डालते जाएं, आप उनको अलग-अलग कलर्स दे दीजिए और उनको कहिए कि इस तरह से वो कुछ भी डिज़ाइनिंग कर दें। तो इस तरह से आप बच्चों से कुछ भी डिज़ाइन करवा लीजिए। तो हमने इस तरह से इसको डिज़ाइन कर लिया है। अब हम करते हैं अपना नेक्स्ट स्टेप, जिसमें आपको इसको इस तरह से फोल्ड करना है। तो इस तरह से हम इसको प्रेस करते जाएंगे फोल्ड के साथ-साथ। तो इस तरह से आपको यहाँ से फिर इसको पलट के आप दोबारा वापस इस तरफ से फोल्ड करेंगे। तो इस एक्टिविटी से बच्चों के जो फाइन मोटर स्किल्स हैं वो डेवलप होने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो आप उनको न्यूज़पेपर पे भी ये butterfly बनाने के लिए दे सकते हैं।
तो इस तरह से आपको फोल्ड करते जाना है। तो हमने इसको इस तरह से पूरा फोल्ड कर लिया है। तो फोल्ड होने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब आपको इसको इस तरह से पकड़ के सेंटर से, आपको सेंटर से इसको फिक्स करना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे इस तरह से इसी सेम कलर की शीट ले ली है। आप अलग कलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम यहाँ सेंटर से फिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे हम ग्लू स्टिक का यूज़ कर रहे हैं। तो ये butterfly बनाना जो है बहुत ही इजी है और बहुत कलरफुल भी है। बच्चे इसको बनाते हुए बहुत ही एंजॉय करेंगे और ये आपके क्लासरूमों को भी बड़ा अच्छे से डेकोरेट करेगी। और इस तरह की कलरफुल चीज़ें क्लास में हो तो बच्चे जो हैं बहुत ही अट्रैक्टिव फील करते हैं। क्लासरूम में रहना उनको अच्छा लगता है। तो इस तरह से हमने इसको फिक्स कर लिया है। आप इस तरह से इसको थोड़ा सा प्रेसिंग करके ओपन करिए। अब आपका जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें आपको इस तरह से एक शीट चाहिए और फेस बनाने के लिए इस तरह से हमने वाइट सर्कल कट कर लिया है और butterfly के एंटीना बनाने के लिए इस तरह से हमने दो स्ट्रिप्स ले ली हैं। तो सबसे पहले ये जो स्ट्रिप्स हैं इनको हम फोल्ड कर लेते हैं। आपको इनको इस तरह से रोल करना है। अगर आप रोल्ड स्लिप्स नहीं, स्ट्रिप्स ये यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप सिंपल छोटी-छोटी कटिंग जो है वो एंटीना के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको रोल कर लेंगे। तो इसके साथ साथ ही आप बच्चों को butterfly के जो फैक्ट्स हैं उनके बारे में, उसका लाइफ साइकिल जो है, उसकी सारी स्टेजेस जो हैं वो भी बच्चे के साथ डिस्कस कर सकते हैं कि कैसे एग, नेक्स्ट उसका जो लाइफ का स्टेज होता है लार्वा, देन कैटरपिलर और उसके बाद फाइनली वो फुल फ्लैश butterfly एडल्ट रूप में फोर्थ स्टेज जो है वो उसकी है। तो इस तरह से आप उसकी सारी स्टेजेस जो हैं बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं। अब जो आपका नेक्स्ट स्टेप है उसमें हम ये सेंटर वाला जो इसका पोर्शन है इसको फिक्स कर लेते हैं।
इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और बच्चे इसको बहुत ही एंजॉय करेंगे बनाते हुए। ये देखिए, इस तरह से ये सेंटर पोर्शन भी हमारा फिक्स हो गया। नेक्स्ट हम इसका जो फेस है इसको फिक्स कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने वाइट सर्कल कट किया है इस तरह से, और इसके साथ ही हम ये एंटीना जो है ये भी फिक्स कर देते हैं। देखिए, बहुत ही इजी है इसको बनाना, बच्चे इजीली इसको बना लेंगे। ये देखिए, अब बना लेते हैं butterfly की आईज़। तो इस तरह से हमने ब्लैक मार्कर यूज़ किया है इसके लिए। ये नोज़ के लिए, और फेस हम बना लेते हैं पिंक, रेड, कोई भी मार्कर आप यूज़ कर सकते हैं, स्केच पेन यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपकी butterfly जो है रेडी हो गई है। तो आप इसके जो पंख हैं इसको थोड़ा सा फैला लीजिए। तो देखिए, आपकी कलरफुल ब्यूटीफुल butterfly जो है इस तरह से रेडी हो गई है। आप इसको क्लासरूम में लगाएंगे तो आपका क्लासरूम जो है बहुत ही कलरफुल लगेगा और बच्चे जो हैं ऐसी चीज़ों को बहुत ही पसंद करते हैं और पढ़ने में भी उनका जो ध्यान है बहुत ज़्यादा लगेगा। और हम जो बनाएंगे वही उनको पढ़ाएंगे, ये सबसे बढ़िया है एक्टिविटी के साथ। तो हम butterfly अगर उनको बना रहे हैं तो butterfly की जो फैक्ट्स हैं और उसका जो लाइफ साइकिल है, देखिए छोटे-छोटे बच्चे हैं वो भी उसके लाइफ साइकिल से अवेयर हो जाते हैं। तो हमें उनको लर्न नहीं करवाना है, सिर्फ हमें उनको नॉलेज देनी है। तो thank you friends, इसको आप ज़रूर क्लास में ट्राई करिएगा। Thank you.